हेलो फ्रेंस आज की वीडियो में मैं आप सभी को बल्ब को लपेटने का तरीका बताने वाले हूँ और साथी जाथ बताऊंगे कि आप बल्ब को लपेट कर क्या क्या चीचे बना सकती हैं तो वीडियो की लाज तक बने रहे हैं वीडियो को बीना इस किप के पूरा देखिए तो चलिए बीडियो को सुरू करते हैं बिना किसी देरी के तो देखें फ्रेंस यहाँ पे मैंने सारे फ्यूज बल्ब ले लिए हैं और यह सारे बल्ब काच के हैं आप चाहें तो LED बल्ब को भी ले सकती हैं तो फ्रेंस मैंने यहाँ पे रेट कलर काउन लिया है और मैंने इसके दो गोले बना लिए हैं अब दोनों गोलों के सीरे को आपस में एक नौट पांद लेंगे अब हम इस फंदे को इसकी खोटी में फजा देंगे अब इसके बाद इसको लपेटना सुरू करेंगे इस तरीके से अब हम इसको लपेटना शुरू करेंगे पहले तो एक एक फंदा चारो तरब बना लेंगे दिखिए इस तरीके से और अपने उंगलियों को पुरा फैला के रखना है पहले हम एक एक फंदा चारो तरब से लगा लेंगे और उन को एक्तम सीधा रखेंगे एक दूसरे पर उन चड़ा नहीं रहना चाहिए नहीं तो बहुत सारा उन लग जाएगा आपका एक ही बल लपिटने में उनके से फैला फैला कर लगाना है ताकि उन एक दूसरे के उपर ना चड़ने पाए और ये लाइने जो है हमारी क्लियर बने और हम अपने हाथों को फैला के रखेंगे उन्लियों को अब इस तरीके से बल्ब को पकड़ लीजिए ऐसे लपिटेंगी बल्ब को तो और भी असानी से बल्ब लपिट जाता है तो दोस्तों देखिए हमारा आदा बल्ब फील हो चुका है अल्मूस्ट अब हम इसमें सुई डाल कर बल्ब को लपेटेंगे तो देखिए फ्रेंज जहां जहां पर हमारा बल्ब खाली पड़ा है उदर उदर हम इसको ऐसे लपेटेंगे देखिए इस तरीके से अब यहां पर भी हम सुई से टाक लगाएंगे अभी इसकी साइड में जो अभी उन जा रहा है जहां जहां जिदर नहीं जा पाएगा उदर हम टाक लगाकर इसको मोड लेंगे देखिए फ्रेंज अब हम इसमें टाक लगाएंगे जिस तरफ हमारा वल्ब खाली है अब हम उन को उस तरफ ले जाएंगे देखिए इस तरफ खाली है और उस साइड भरा हुआ है तो हम इस साइड से इधर ही उनको ले लेंगे सुईस की मदद से देखिए इस तरीके से देखिए ऐसे अब पूरी तरीके से ए फिल हो चुका है कहीं पर भी कोई भी लाइने भी बाकी नहीं रह गई है तो अब हम इसको उन से काटकर अलग कर लेते हैं तो देखिए फिस हमने इसको अच्छी तरीके से लपेट लिया है बहुत अच्छी फिनिसिंग आई है इसकी और इसी तरीके से हमने सारे बल्ब को लपेट लिया हमें जितनी जरूरत थी चीजे बनाने में देखिए दोस्तो अब मैं आपको दिखाऊंगी कि इसे क्या क्या चीज़े आप बना सकती है तो सबसे पहले तो मैंने इसका जूमर बनाया था तो बहुत खुल सुरत लग रहा था यह जूमर उसके बाद मैंने इसका गेट भी बनाया था जो रिसेंटली मैंने चैनल पर अप बुल्दस्ता है उसके बाद मैंने यहां पर जूमर बनाया है दूसरे तरीके से इसका जूमर के बाद यहां पर दिवाल गिरी है दिवाल गिरी भी अच्छी लग रही थी यह बल्ब का जूमर है उसके बाद मैंने यह नई वाली दिवाल गिरी बनाय थी वाल हैंगी उसके बाद यह गेट परगा है दोस्तों यह सारे चीज़े आप बल्ब से बना सकती है दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक से जरूर करें चनल को पहली बार देखने तो चनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेजिए थैंक्स पूर वाचिंग में वीडियो टे